नमस्कार में पंडित नरेंद्र पाधियार लाइव हिंदुस्तान के जोतिशिय कारिक्रम में आप सबका बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहला लोग साथ फर्मुरी 2022 की ग्रहे स्थिते देग रहू ब्रिशव राशिम, केतु ब्रिश्यक राशिम, सूर शुक्र और मंगर ध रूकुम्ब राशी में और चंद्रमा मेश राशी में विराजमान है राशियों पर क्या प्रभा पड़ेगा आये देखिए मेश राशी सितारों की तरह चबकते हुए दिखाई पड़े जो चाहर है वो हो रहा है आयका मार्क प्रसस्त है निर्ड़ा लेने की छंता बहुत दबाव में है स्वास्त अच्छा है प्रेम और संतान का भी पूरा-पूरा साथ मिल रहा है व्यवसाई के स्थिति भी अच्छी है फिर भी खर्चे का दबाव बना हुआ है शिर जी को प्रणाम करते हैं मिथो नाशी आय में आशातीत सफल कर रहा है रुजी रोजगार में मिल रहा है स्वास्त अच्छा है प्रेम भी अच्छा है व्यापार भी अच्छा है और आये के नए माल प्रसस्त हो रहे है तो अच्छी इस्तिति लागबस्तू का दांकर करकरशी का व्यवसाई के स्थिति सुधर रहा है कोट का चेरी में विजय राजितिक लाव स्वास्त पहले से बहतर, प्रेम और संतान अभी थोड़ा माध्यम बना हो है, बचरमबली की शरण में रहें, उन्हें प्रडाम करते रहें, सिंग राशी, जोखिम से उबर चुके हैं, परिस्थतियां अनुकूल हो चुकी हैं, स्वास्त में सुधा, बेवसाई की स्थती और प्रेम की स्थती तो मानो वर्दान सा चवला है आपका, बेवस दूपास रखें, कन्यराशी, परिस्थतियां प्रतिपूल है, छोट चपिट लग सकता है, किसी परिशानी में पढ़ सकते हैं, थोड़ा बच के पार करिए, स्वास्थ, मध्यम है, प्रेम और व्यापार का पूरा-प जहता है हो सकता है, अध्भूत समय, आनन्दायक जीवन, पीली बस्तु का दान करें, ब्रश्यक राशी, विरोधियों पर फारी पढ़ेंके रुका हुआ कारी चल पढ़ेगा, स्वास्त अच्छा है, थोड़ा डिस्ट्रबेंस रहेगा, प्रेम और व्यापार का पूरा सा है, जिसके ध्यान रखना है, स्वास्त अच्छा है, ब्यापारीक दृष्टी कोण से उत्तम समय, बजरंगली को प्रणाम करें, मकर राशी, बहतीक सुक्संपदा में ब्रधी, घुम्भू अन्वाहन की खरदारी, स्वास्त अच्छा है, प्रेम अच्छा है, ब्यापार अ प्रेम सफलता के तरफ ले जाएगा, पुरसार्थ, सार्थक होंगे, स्वास्त अच्छा है, ब्यापार बहुत अच्छा है, प्रेम की इस्तती कब पहले से सुधर चुकी, बजरंगली को प्रणाम करें, मीन रशी, आर्थिक मामले सुलजेंगे, लिक्विट फन में बढ़ झाल